कि अग्वाल दोस्तों दोस्तों आज की सुड़ियो में में आपको दिखाने वाला हुँ कुछ इस तरह का डैम हमारे दिवाल पर लगा है उसे हमने रिपरेंग करके कुछ इस तरह से फाइनल प्रोडक्ट हमने यह दिवाल पो किया है तो यह वीडियो में हम वही देखने वा इसलिए यह फिर से हमें करने को आया है तुकि मैं आपको आगे बताऊंगा कहीं जगा से पॉटर पूपिंग शॉलूशन की पप्री बनके निकल रही है तुकि उन्होंने ठीक से जो प्रोसेसिंग होती है वो सब नहीं किया आगे कि जो भी ट्रीटमेंट वगरा करना होता है दीवाल को प्रिपेर करना होता है वो सब निकिया है इसके वज़ासे आप देखे को इस तरह से बबल बनके पूरी दीवाल पर आ रहा है उसके हम अच्छे से पूट्टी ब्लेट की मज़स से पहले तो इतना भी निकल रहा है हमारा जो केमिकल हो और यह सब आप दानी ब कर दो आप कि ता सुर गार कि अ को अच्छे दुक्स का अच्छे जहां को रहां है कि आप देख सकते हो मैं अभी आपको दिखाता हूं कि जो वाटर बॉपिंग के पपड़ी वगर थी वह तरह से निकल रही है उसके लिए आप यहां पर जेख सकते हो उन्होंने डायरेक्ट पुट्टी के ऊपर एक वाटर बॉपिंग लगा है तो यह कुछ इस तरह से आप इजीली निकल जाती है तो दुस्तों यह रॉंग तरीका था और उन्होंने इसी रॉंग तरीकों तो चुछ करके जल्दी से खत्म करने के बारे में सोचा होगा इस वज़य से इस तरह का मून का केमिकल भी वेस्ट हो चुका हो और अच्छे से प्रिपरेशन भी नहीं कर प पुट्टी को भी वह उसे लेवल करना था अभी मैं दुस्तों वही करता हूँ आप देख जो मैंने ग्राइंडर मसिन लिया और उसके अंदर सेंडिंग बीस होती है उसमें एटी नमबर या फिर सिक्षरी नमबर कुछ भी विपर लगा के जो रफवाला होता है उसे पूर वाल को साफ कर लेना है जो साफ इसलिए करना होता है क्योंकि हम इसके उपर अभी हम केमिकल लगाएगे तो यह डस्ट होगी तो फिर से वह अभी जो आपने वीडियो में देखे पहले बबल बना है जैसे बनेगे इसके बाद दोफ्तों अब्जेक्टिक्टों में यह एश प्लियर होता है अंदर आप डबी के अंदर आपको हमाइट मिलेगा ओ लगाने के बाद यह यह एक ट्रांसपरांट हो जाता है जो आप नीचे का प्लास्टर है वह अच्छे से देखता है और इसे लगाना की चाहिए तो आप जिसक्ट्यों प्रस अब्रस से ही आपको लग पूरा कवर करना है उसे ज्यादा आप करोगे तो वो क्या चीजों बनेगी न सुपने के बाद वो बननी पाती है इसलिए हमें अच्छे से लगाना है और हर जगा पर लगा के छोड़ दिना इसे चार से पांस कंटे के लिए तो अभी हम सकते पहले पुरी जगा पर लगा लेते हैं और फिर आगी की प्रोसेस से आपको शेयर करता हूँ जोस्ते एक और बात में आपको बताना चाहता हूँ अब केमिकल लगा हूँ तो जो वहां पर डेंप लगा है उससे एक फूट उपर तक और आजबादी हो सभी जगा पर एक फूट तक यह केमिकल लगा लेना ताकि जो फिर से उपर निचे डेंप है वो जाने की संभवव जोना ना रही होग अच्छे से फिलप हो जए तो इसी तरह से हर जगा पर केमिकल लगाया है और च्यू में किस तरह से लगवा रहा हूँ ईस्तु क्वेह लगा सकते हो यह ईतना दीकेट वाला काम नहीं है पर अगर आपको फेस्टक्रेशनल से कर वाना चाते हो तो यह वा चेमिकल लगा है वो आता नहीं इसके वाल सोगे वाला हो जाता है दो निषे बार ची सब्सक्क्राइब करने के वह भी वाटरफुल दोती है तो इसके वज़े से अच्छे से फिनिशिंग मिलता है तो अभी तक आपने वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक करके हमें सपोर्ट करना और चैनल को सिब्स्क्राइब कर सकते हो कि इसी तरह से हमें पूरे हर जगा पर जो इतना पाट है वहां से हमें केमिकल लगा है उससे एक फिट तक मैं आपको रिक्मेंट हरूगा क्या आपको वाल को टिक कर लीजिए और हो सके तो एक पटला कोट पूरे दिवाल पर ही लगा लीजिए यह करने के बाद जब फाइनल झां जब सकत्वा इढ़ा लाइनल यह पंग हमना पना गोड़म और रपोर फिस दो भी ठार उतर। मैं पना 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 हूव को आप लगदितन आप राइब्स पthon मैं पना प्रता पना हुआ बहले में आपटागा पना हुआ पूरे हर जगा पर पहला कोट करने के आसपास आच चुक है जोस्तों यह हमने आपको इसलिए पुरी प्रॉसस दिखाए कि आप समझ चुको जोसे तीन कंटे अच्छे से शुप में देना यह पहला कोट सुप जा दूसे तीन कंटे उसके बाद आपको आगे का काम करना आप अब जस्तों दूसरे कोट में या फिर हम जो पहला कोट था वहां पर हमारे में मक्सब ता गड़्डे पड़े उसे अच्छे से फिलब करना दूसरे या फिर आप तीसरा कोट लगाने के जरूद पड़ती है तो वह उसका मक्सब दूना चाहिए कि हमारे जो वोल है उसके से अचे फिनिशिंग देना है उसके यह में यह दूसरा कोट करें पूरा दो कोड कम्प्लेट से लिया उसके बाद यहां पर आप जश्चते हो किस तरह से सब्सक्राइब आप ज़रूर ही होता है और दोस्तों एक और बात मैंने आपको जैसे आगे बता है ता सेंदिंग के बाद इसे हम कपड़े जाड़ो के मज़े से फिल्सर साफ कर लेना है तक कि जो हमारी डर्श्ट वगर है वह फिर जो अभी प्राइमर हम करेंगे उसके उपर देंप अगर आप मतलब जो फोटे बबल्स होते वह फिर से ना आए उसलिए वह भी जैन रखना है कि जब भी हम सेंदिक से काम करें तो इसे सब्सक्राइब करनी जरूर होते है उसके एक बार आपको फिर से बतना आता हुगा यहां तक आपने वीडियो देखे तो प्रीज वीडियो को लाइप करना प्राइमर का जो इसके बाद में पर्फल कलार है पिंक कलर जैसा हो करके जो कोट पिनिशन करने वाला हूं जो पिलर है वहां पर यह कलर किया हुआ था पहले लुक लाने वाले हैं तो इसी तरह से पूरा वीडियो है कया सबसि के आप करना है तो ओपर में बटन एडियो दे रहा हूँ आप Doll nay कि वाल पर प्रेंट करते हो और उसकी प्रोसेसिंग क्या होनी चाहिए उस आपको डिटिल में मिल जाएगा और अलग अलग वाटर पूपिंग सॉलिशन के बारे में हमने हमारी चैनल पर दिखाया हुआ है डेंप फूप है फिर अभी हम यूज़ करें समार्ट का एड्रो लो है कैसे जान यूज़ करनी है किस तरह से ब्रस रोलर यूज़ करना है और पॉलिस पर कैसे करता है वो सब इस वीडियो में हमने हमारी चैनल पर बना के रखाए वहाँ पर जाके अब्जेक्स क्यों तो दोस्तों यहां तक आपको समझ आ चुका हो कि हमने फपड़ी को अठा करना दूस्तों मिलते अगले वीडियो में सब अगले बाए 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 और दुस्तों यहमारी व्लॉगिंग चैनल है इसे भी आप सपोर्ट कर सकते हो एक बार सब्सक्राइब करके और वहाँ पर जाके आप विजिट कर सकते हो वहाँ पर हमने माइफार्स लोग करके एक सबस्क्राइब करने वाले तो आपको वहाँ पर भी अच्छा लगेगा वहाँ पर जाके एक बार विजिट करके हमें सपोर्ट कर सकते हो